Welcome to my channel Dr Hanslal homeo clinic. मैं डॉक्टर अजीत कुमार, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज हम लोग बातचीत करेंगे शारीरिक एवं मानसिक कमजोरियों से होने वाली समस्याओं के बारे में और उसे ठीक करने की कुछ होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। Weakness होने के बहुत से कारण हो सकते हैं। सबसे आम कारण है कि आप किसी बीमारी से लंबे समय से ग्रसित हैं, जैसे टाइफाइड, मलेरिया, डेंगू या फिर जॉन्डिस, फैटी लीवर, किसी भी बीमारी से आप लंबे समय से ग्रसित हैं तो आपको Weakness हो सकती है। या फिर वो फीवर ठीक हो जाए, जैसे डेंगू फीवर ठीक हो गया, वायरल फीवर ठीक हो गया, इसके बाद बहुत ज़्यादा बॉडी में कमजोरी महसूस होती है। शरीर में खून की कमी, विटामिन्स की कमी या फिर लंबे समय से कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम है तो इस वजह से भी कमजोरी हो सकती है। अगर आप शारीरिक या मानसिक रूप से कमजोरी महसूस कर रहे हैं तो आपको कोई भी काम करने में मन नहीं लगता, ध्यान केंद्रित नहीं हो पाता, किसी भी एक काम पे आप फोकस नहीं कर पाते, आपका यादाश्त कमने लगता है, चीज़ें जल्द भूलने लगते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगता है, छोटी छोटी बातों पे आप गुस्सा हो जाते हैं, क्रोधित हो जाते हैं, चिड़चिड़े स्वभाव के हो जाते हैं। इसके साथ बहुत ज़्यादा शरीर में दर्द हो सकता है, हल्का बुखार हो सकता है। इसके बाद अब हम होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में बात करते हैं। जिस मेडिसिन से आपका सिम्टम्स मैच करे वो मेडिसिन आप ले सकते हैं। सबसे पहले मेडिसिन आती है Acetic acid 30। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं जब आपका कोई सर्जरी हुआ हो और सर्जरी के दौरान एनेस्थीसिया जब दिया जाता है, जिस वजह से आपको Weakness हो गया हो, बहुत कमजोरी महसूस हो रही हो, तो आप Acetic acid 30 CH में 2 बूंद सुबह शाम करके हफ्ते 10 दिन लेंगे, आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है Acid phos Q। किसी भी प्रकार का मेंटल डिबिलिटी है, मानसिक रूप से आप बहुत कमज़ोर हैं एंड फिजिकल डिबिलिटी है, शारीरिक रूप से भी आप कमज़ोर हैं, खास करके अगर कोई सेक्सुअल डिजीज रहा हो, आपको लंबे समय तक हेयर फॉल हो रहा हो, बालों का सफ़ेद होना हो रहा हो, तो आप Acid phos Q 15 बूंद आधे कप पानी के साथ 3 बार ले सकते हैं। फिजिकल मतलब शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से आप अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रहे हो तो Acid phos Q 15 बूंद आधे कप पानी के साथ 3 बार ले। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है कलकेरिया फॉस 6X। इसका इस्तेमाल बच्चों में ज़्यादा किया जाता है, जो बच्चे 1-2 साल के हैं, 2 साल से कम है, 1 साल से कम है और बिल्कुल मांसपेशियों में दर्द रहती है, जल्दी से वो चल नहीं पा रहे हैं, तो उस स्थिति में आप कलकेरिया फॉस 6X 2 गोली 3 बार दे सकते हैं। इसका इस्तेमाल बड़े लोग भी कर सकते हैं जिनमें कैल्शियम की कमी है, कैल्शियम की कमी से हड्डी में, मांसपेशियों में बहुत ज़्यादा दर्द, अकड़न रहती हो, तो कलकेरिया फॉस 6X 4 गोली 3 बार बड़े लोग इसका सेवन कर सकते हैं। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है China officinalis Q. China Q का इस्तेमाल वैसे लोग करेंगे जिन्हें भूख बिल्कुल भी नहीं लग रही, उन्हें कोई डेंगू फीवर हुआ हो या कोई वायरल फ्लू हुआ हो और वो ठीक होने के बाद उन्हें भूख बिल्कुल भी नहीं लग रही, कमजोरी महसूस हो रहा है, या फिर बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हुआ हो, खास करके पाइल्स के केस में, या कोई मेंस्ट्रुअल डिस्टर्बेंस हो, या फिर एक्सीडेंट में किसी वजह से अगर ब्लड का लॉस बहुत ज़्यादा बॉडी से हुआ हो और इस वजह से अगर उन्हें कमजोरी महसूस हो रहा है तो चाइना क्यू 15 बूंद आधे कप पानी के साथ 3 बार हफ्ते 10 दिन सेवन करने से कमजोरी ठीक हो जाएगा, भूख भी आपका बढ़ जाएगा। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है कैलीफॉस 6X। यह मेडिसिन मेंटल स्ट्रेन को, मेंटल स्ट्रेस को रिलैक्स करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मानसिक वर्क काम करते हैं, जैसे कि आप बैंक में काम करते हैं या आप क्लर्क हैं, कहीं भी आपका दिन भर लिखना पढ़ना ही काम है, या वैसे स्टूडेंट्स जो बहुत ज़्यादा 8-10 घंटे पढ़ते हैं, तो वैसे लोगों को कैलीफॉस 6X लेना चाहिए। इससे आपका याददाश्त भी बढ़ेगा और आप बिल्कुल अपने आप को थका हुआ महसूस नहीं करेंगे। आप दिन भर कितना भी वर्क करके आए, अगर रात में इसे 4 गोली सुसुम पानी के साथ लेते हैं तो आपको बिल्कुल Weakness फील नहीं होगी और आपका मेंटल कैपेबिलिटी जो है काम करने का वो और आपका इंक्रीज होगा। तो कैलीफॉस 6X का इस्तेमाल ज़रूर करें। या फिर आपको न्यूरैल्जिक पेन है, बिल्कुल शरीर में नसों में कहीं दर्द है, तो भी आप कैलीफॉस 6X का इस्तेमाल कर सकते हैं, 4 गोली 3 बार सुसुम पानी के साथ। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है एवेना सटाइवा क्यू। इसका इस्तेमाल वैसे लोग करेंगे जिन्हें पहले कोई सेक्सुअल डिजीज रहा हो, जैसे कि उनका सीमेंट डिस्चार्ज होता हो, स्पर्मेटोरिया हो, कोई बीमारी रहा हो और वो ठीक हो गया हो, उसके बाद उन्हें बहुत ज़्यादा Weakness फील हो रही हो, तो उन्हें एवेना सटाइवा क्यू 15 बूंद आधे कप पानी के साथ 3 बार लेना चाहिए। या मस्तिष्क बहुत भारी जैसा महसूस होता है, बहुत दर्द महसूस होता है, या वैसे लोग जो बहुत ज़्यादा शराब सेवन करते हैं तो वैसे लोग भी एवेना सटाइवा क्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह ओट से बनी हुई दवा, अगर इसका इस्तेमाल लंबे समय तक किया जाए तो लोगों का मॉर्फिन का आदत या ड्रिंक का आदत भी छूट सकता है। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है Alfa क्यू। यह काफ़ी फेमस मेडिसिन है, इसके नाम से बहुत सी पेटेंट दवा आती है जिसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। तो Alfa क्यू वैसे लोग लेंगे जिनका बॉडी पतला है और वो वेट गेन करना चाहते हैं, तो उसमें बहुत मददगार है। लेकिन इसका इस्तेमाल लगभग 3-4 महीने 6 महीने तक करें। Alfa क्यू 15 बूंद आधे कप पानी के साथ सुबह शाम पिए तो आपका इससे वज़न भी बढ़ेगा, भूख बढ़ेगा, मसल्स में मसल मांसपेशियां जो है वो और मजबूत होंगी और बढ़ेगी, धीरे धीरे आपका शरीर हेल्दी होता जाएगा। तो आप Alfa क्यू 15 बूंद आधे कप पानी के साथ सुबह शाम सेवन करें। इसके बाद अगली दवा आती है Bio combination 24 या इसे 5 फॉस के नाम से भी जानते हैं। इसका इस्तेमाल वैसे लोग कर सकते हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हो रही हो, खास करके उन्हें कोई डिजीज ना हुआ हो, ना ही कोई मतलब वो पतले दुबले हैं, देखने में बिल्कुल हेल्दी हैं, किसी प्रकार का कोई डिजीज भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन इसके बावजूद भी उनको बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हो रही हो। तो ऐसी स्थिति में या तो हमारे बॉडी में किसी खास विटामिन की कमी होती है या फिर इलेक्ट्रोलाइट की कमी होती है, जैसे सोडियम, पोटेशियम, आयरन, क्लोराइड, इसका कमी की वजह से हमें Weakness महसूस होता है। तो जब आप ये 5 फॉस का सेवन करेंगे तो इसमें सारे साल्ट मिले हुए हैं, सारे जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो सारे मिले हुए हैं, तो आप इसका सेवन करेंगे तो धीरे धीरे आपका डेबिलिटी ठीक हो जाएगा। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है Alfa malt. ये एक पेटेंट दवा है, इसका इस्तेमाल सभी लोग कर सकते हैं, 2-2 चम्मच सुबह शाम। अगर आपको कोई मेडिसिन नहीं समझ आ रहा तो आप कम से कम 3 मेडिसिन ज़रूर सेवन करें। एक Alfa malt, इसे खाना खाने के आधे घंटे बाद 2-2 चम्मच सुबह शाम ले। दूसरी दवा है 5 फॉस या Bio combination 24, इसका 4-4 गोली सुबह शाम ले। इसके बाद अगली दवा है Alfa क्यू, इसका 15 बूंद सुबह शाम सेवन करें। वैसे लोग जिन्हें वेट गेन करना हो उन्हें तो 2 दवा ज़रूर लेना चाहिए, Alfa क्यू और Alfa malt, दोनों दवाओं का सेवन करें। कोई पेशेंट थायराइड के पेशेंट हैं तो उन्हें हमेशा Weakness महसूस होते रहती है, जो थायराइड के पेशेंट हैं तो उन्हें 2 मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहिए, कलकेरिया फॉस 6X 4 गोली सुबह शाम और चाइना क्यू 15 बूंद सुबह शाम। हर 3 महीने पे एक बार ये दोनों दवा एक एक हफ्ते के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। इससे आपका थायराइड भी ठीक होगा और जो बॉडी पेन रहती है वो सब भी आपका ठीक रहेगा। सो thank you दोस्तों।